असलामों अलाइकूम व्यूवर्स आज हम बनाएंगे वनीला कस्टर्ड जो दावतों में बहुत इच्छा लगता है मेरी इस रेसिपी से आप कोई भी कस्टर्ड बना के तयार कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमें चाहिए होगा वनीला कस्टर्ड यहाँ पर मैंने वनीला कस्टर्ड लिया है आप कोई भी कस्टर्ड ले सकते हैं सबसे पहले एक पॉड में 1.5 लिटर मिलक आड़ करेंगे यहाँ पर मैंने डिबे वाला दूद इस्तमाल किया है आप कोई भी ले सकते हैं फ्लेम आपने मीडियम रखना है चीनी आड़ करेंगे आठ टेबल स्पून व्यूवर्स आप याद रहे आपने फ्लेम मीडियम ही रखना है अच्छे सा मिक्स करेंगे चमच आपने हलका हलका इसमें चलाते रहना है जैसे ही ये बॉइल होने लगे एक अलग बोल में आपने वन कप मिल्क सेपरेट कर लेना है अब जो दूद हमने सेपरेट किया है उसमें हम कस्टर्ड पाउडर एड़ करेंगे यहाँ पर मैंने एट टेबल स्पून वनीला कस्टर्ड पाउडर एड़ किया है कंसिस्टेंस ही जितनी भी आप ठिक रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम नीम गरम दूद में ही कस्टर्ड पाउडर एड़ करेंगे इससे आप लंप्स नहीं बनेंगे हाईस्था आईस्था अच्छे से Phantom करते रहेंगे जैसे यह mix हो जाए और दूसरी दुरह यहां पर हमारा दूद्ध भी बॉईल हो चुका है मैं अभा यह मिक्स्चर दूद्ध में हैड करेंगे और अच्छे से हिलाएंगे चमाचाप चलाते रहेंगे इसके अंदर तो हमारा कस्टर्ड थिक हो चुका है जितना पसंद है हमें यह देखें मियूर्स जो कंसिस्टेंसी चाहिए थी वो हमें मिल गई है अब फ्लेम इस पॉइंट पर आकर हम बिल्कुल लो कर देंगे एक अलग बोल में हम गस्टर्ड निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे तो अब हम इसके लिए जैली तयार करते हैं एक अलग पैन में दो का पानी आइड करेंगे और इसको बॉइल होने देंगे जैसे ही पानी बॉइल होगा तो देखिए व्यूवर्स यहां पर मैंने जैली के डिफरेंट फ्लेवर्स लिए हैं आप कोई भी जैली तयार कर सकते हैं जैसे ही हमारा पानी बॉइल होगा हम इसमें जैली पाउडर एट करेंगे सबसे पहले मैंगो फ्लेवर्स तयार करेंगे यहां बर मैंने डिफरेंट फ्लेवर्स लिए हैं आप कोई भी एक फ्लेवर्स ले सकते हैं जो आपको पसंद हो हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे चमचा आपने इसमें चलाते रहना है और जैसे ही यह बॉइल हो जाए तो हम इसको अलग पैन में निकान लेंगे तो हमारी जैली तयार है हमारी जैली का एक फ्लेवर्स तयार हो चुका है अब हम इसी तरह सारी जैली तयार कर लेंगे यहां पर मैंने बनाना फ्लेवर्स ट्रॉबेरी फ्लेवर्स और मैंगो फ्लेवर्स लिया है इसी तरह हम सब जैली तयार करके एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे हमारी बनाना जैली भी रेड़ी हो चुकी है इसी तरह हम अपनी सब जैली रेड़ी कर लेंगे तो देखिए यहाँ पर हमारी स्ट्रॉबेरी जैली भी रेड़ी हो चुकी है स्ट्रॉबेरी जैली यहाँ पर मैंने ज्यादा कॉंटिटी में ली थी और हमारा कस्टड भी ठंडा हो चुका है अच्छे से अब हम इसको बीटर की हेल्प से अच्छी तरह बीट करेंगे अच्छे से बीट करेंगे कोई लंप इसमें ना रहे देखिए इसका टेक्स्चर कितना क्रीमी है यहाँ बर मैंने प्लेइन केक लिया है आप फ्रूट केक या कोई भी केक आप ले सकते हैं यहाँ पर जो आपको पसंद हो आप इसमें फ्रूट भी आड़ कर सकते हैं एपल बनाना कुछ भी आड़ कर सकते हैं यहाँ पर मैंने सिर्फ केक से ही यह सिंपल कस्टर्ड तयार किया है सबसे पहले हम केक की लेयर लगाएंगे उसके बाद हम कस्टाड एट करेंगे फिर उपर केक की लेयर लगाएंगे और कस्टाड एट करेंगे इसी तरह लेयर्स लगाते जाएंगे और कस्टाड एट करते जाएंगे यहाँ पर हमारी जैली भी ठंडी हो चुकी है आपने इसको ठंडा करने के लिए फ्रीजर में रखना है अब हम इसको क्यूब्स की शकल में काट लेंगे जैली को क्यूब्स में काटने का सबसे अच्छा तरीका है यह आप इसी तरह काट सकते हैं अब हम इसको अलग कर लेंगे तो हमारे सारे क्यूब्स अलग हो चुके हैं अब हम इसको अपने कस्टड के ओपर सेट कर लेंगे इससे हमारा कस्टड दिखने में बहुत अच्छा लगेगा आप चाहें तो अलग भी जैली रख सकते हैं साथ और इसके उपर भी अड़ कर सकते हैं तो बहुत ही मज़ेदार हमारा कस्टड रेड़ी हो चुका है अब हम इसको सर्फ करेंगे उमीद करती हूं व्यूवर्स आपको मेरी आज की ये रेसेपी बहुत बसंद आई होगी काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें बेल आइकन प्रेस करना मत भूलें इससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहेगा अल्ला हाफिस